Hi eleventh welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग correlation को आगे बढ़ाएंगे और आज जो हम उसमें टॉपिक करेंगे गाइस उसका नाम है correlation विद Standard Deviation। कई बार हमें ये क्वेश्चन हमारे एग्जाम्स में पूछ लिया जाता है कि हमें Standard Deviation गिवन होते हैं और हमें correlation निकालना होता है। कई बार पूछ लेते हैं तो हमें पता होना चाहिए इसका। तो गाइस देखो, नॉर्मल correlation जब हम का, कार्ल पियर्सन का पढ़ते हैं तो फॉर्मूला क्या होता है, summation X Y divided by summation X का स्क्वायर इंटू समेशन वाई का स्क्वायर। इसी के साथ इन्होंने एक और फॉर्मूला हमें गिवन है, मतलब हमें दिया है कार्ल पियर्सन ने, समेशन एक्स वाई को डिवाइड करना है, एन बोले तो number of items and Standard Deviation of X and Standard Deviation of Y. तो काफी इजी सा फॉर्मूला है, कुछ ज्यादा मुश्किल नहीं है, ये तो आपको पता ही था। अब एन के साथ मल्टीप्लिकेशन होगी किसकी, Standard Deviation एक्स की और वाई की। तो स्टार्ट करते हैं गाइस। सबसे पहले चैनल पर अगर पहली बार आए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए। फॉर न्यू मोर वीडियोस आप बेल आइकन को प्रेस कर सकते हो ताकि आपको नोटिफिकेशन आती रहे। इसके अलावा अगर आपके कोई भी डाउट है Accounts, Economics एंड बिजनेस से रिलेटेड तो आप मेरी आईडी है इंस्टाग्राम पर Tabitamassey, आप उस पर मैसेज कर सकते हो। इसके अलावा youtube पर कमेंट के थ्रू भी पूछ सकते हो। अब स्टार्ट करते हैं गाइस, एक क्वेश्चन लेते हैं जिसके थ्रू आप समझ सकते हो इसे। देखो X and Y with 50 items, यानी कि यहाँ पे एन आपको गिवन है 50, Standard Deviation एक्स का भी गिवन है, Standard Deviation वाई का भी गिवन है। आगे वो क्या कहते हैं, लैंग्वेज क्या यूज करते हैं, इफ द समेशन, समेशन बोले तो ये ठीक है, summation of product of deviation X and Y. तो डेविएशन किसका, एक्स एंड वाई का, किससे, फ्रॉम देयर रिस्पेक्टिव मीन, यानी कि ये स्मॉल एक्स और स्मॉल वाई की बात कर रहे हैं। तो यानी कि हमें समेशन एक्स वाई भी गिवन है जो कि है 420। अब बस हमें इसे फॉर्मूले में पुट करना है, दैट इज 420 डिवाइड करना है एन बोले तो 50, Standard Deviation एक्स का है 4.5 और वाई का है 3.5। तो अब जो काम आएगी वो आएगी आपकी कैलकुलेशन। तो 4.5 को 3.5 से अगर आप मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा, ये आएगा गाइस आपका 420 डिवाइडेड बाय 50 इंटू 1575, 1575। अब 1575 को हमें मल्टीप्लाई करना है 50 से, तो हम लोग यहाँ से 0 से 0 कट कर देते हैं, तो सिंपली 5 से मल्टीप्लाई करेंगे हम लोग। 1575 मल्टीप्लाई बाय 5, और साथ के साथ गाइस इसमें दोनों में पॉइंट था तो हम यहाँ पे पॉइंट लगाना भूल गए थे, तो ये 15.75 होगा। तो यहाँ पर भी 15.75 को किया तो ये आ गया हमारा 78.75, ठीक है। अब 442 डिवाइड होगा हमारा 78.75, ये पॉइंट हटाए तो ऊपर आ जाता है डबल जीरो, ठीक है। लेकिन 4200 भी 7000 समथिंग से डिवाइड नहीं हो सकता, इसलिए हमें पॉइंट लगाना पड़ेगा और यहाँ पर इसको जीरो गिफ्ट में देनी पड़ेगी। अब अगर हम इसे सॉल्व करें, देखो हमारी जो टर्म है वो सात हजार आठ सौ पिछहत्तर रुपये है, ठीक है, पिछहत्तर रुपये नहीं पिछहत्तर है, और हमें डिवाइड जो करना है 42,000 को करना है, तो हमें कुछ ऐसा नंबर लेना है जो 42,000 से कम हो। लेट 4 लेके करते हैं, कितना आता है 31,500, तो ये तो कम आ रहा है। एक बार और किसी टर्म का लेते हैं, 5 से करके देखते हैं, ठीक है, 37, 43, 39, 375 अभी भी कम है। अब 6 से भी करके देख लेते हैं एक बार, तो ये बड़ी टर्म आ रही है, तो यानी कि आपका 42,000 किससे कटेगा गाइस, आपका 42,000 कटेगा 5 से, तो आपका आंसर जो आएगा वो 0.5 समथिंग आएगा। तो नेक्स्ट डिजिट आप निकाल सकते हो। मेनली ये कैसे सॉल्व करते थे, इसका फॉर्मूला क्या होता है, जस्ट एक इन्फॉर्मेशन के लिए आपको पता होना चाहिए, क्योंकि कई बार टीचर्स दे देती हैं। जनरली तो वैसे कार्ल पियर्सन का एक्स और वाई वाला ही आता है, बट समटाइम्स ये भी दे दिया जाता है, तो आपको आना चाहिए। सो आई होप आप लोगों को समझ आया होगा। अगर समझ आया तो ऐसे नहीं जाना, वीडियो को लाइक ज़रूर करें और आप अपने डाउट मेरे से youtube और इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं। Thank you.